आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। लॉकडाउन को एक्सटेंड कर दिया गया है दोस्तों, ये एक्सपेक्टेड था। 17 मई तक लॉकडाउन रहेगा, दो हफ्ते से बढ़ा दिया है। कल प्रेस रिलीज जारी हुई है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से। सेक्रेटरीज की मीटिंग हुई जो हेल्थ डिपार्टमेंट्स के थे, और उन्होंने ये डिसाइड किया कि लॉकडाउन को एक्सटेंड कर ही देना चाहिए, हमारे पास और कोई चारा है ही नहीं, थोड़ा सा वेट कर लीजिए, अल्टीमेटली तो लॉकडाउन खुलना ही है। अब ये 25 मार्च से चला आ रहा है जब नरेंद्र मोदी आए थे और उन्होंने बोला कि लॉकडाउन रहेगा, और अब ये लॉकडाउन थ्री है। दोस्तों हमने इसको तीन जोन्स में बांटा है, तो हम बहुत अच्छे से बात करेंगे ये जोन्स क्या है, इनमें क्या-क्या रियायतें दी गई हैं, साथ ही साथ जो केसेस हैं, कल की न्यूज है दोस्तों, मतलब कल रात की न्यूज मैं कवर कर रहा हूं, तो ये पैंतीस हजार से ज्यादा हो गए हैं, अभी और ज्यादा होंगे, ठीक है ना। लाइव ट्रैकर आप वर्ल्डोमीटर से लाइव ट्रैक कर सकते हैं। तो पैंतीस हजार से ज्यादा केस हो गए हैं। अब खतरे की घंटी तो है ही, ठीक है, लेकिन परेशान होने की बात नहीं है। स्कूल कॉलेजेस बंद है, एग्जाम एक्सटेंड हो गए हैं। जैसा कि मैंने बताया था, यूपीएससी का एग्जाम 100 नहीं 200% एक्सटेंड होगा, ठीक है। अब आप बस वेट करिए नोटिफिकेशन का, नोटिफिकेशन का, लेकिन आप पढ़ते रहिए, पढ़ाई में कोई भी रियायत ना बरतिएगा। तो लॉकडाउन थ्री की बात करते हैं दोस्तों। देखिए भारत में लगभग लगभग 733 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ठीक है। तो अब 733 में है कुछ हॉट स्पॉट्स, समझ रहे हैं। हॉट स्पॉट मतलब जहां पे जो रेट्स हैं, जो इंफेक्शन रेट है वो डबल हो रहे हैं, हर चौथे दिन वो डबल हो रहे हैं। कुछ है non hot spots, no hot spots, ठीक है, जहां पे जो हॉट स्पॉट तो नहीं है लेकिन यहां पे आपको इंफेक्टेड पीपल मिलेंगे, कोरोना से पीड़ित यहां पे लोग आपको मिलेंगे, ठीक है। और तीसरे हैं no hot spot with no infection, ठीक है। तो जो हॉट स्पॉट्स हैं जिनको हम रेड जोन में रखते हैं, हॉट स्पॉट्स को ही हमने रेड जोन्स में रखा है, ठीक है, जहां पे बहुत ज्यादा खतरा है कोरोना का, ये है हमारे रेड जोन्स। उसके बाद आता है हमारा ऑरेंज जोन। ऑरेंज जोन में क्या है, जो हॉट स्पॉट नहीं है लेकिन कोरोना से इंफेक्टेड लोग आपको मिलेंगे यहां पे, तो ये है हमारा ऑरेंज जोन। फिर आता है हमारा ग्रीन जोन, ये ना ही हॉट स्पॉट है ना ही यहां पे कोरोना का इंफेक्शन फैला है, समझ रहे हैं। तो जो रेड जोन और ऑरेंज जोन में नहीं आएगा वो है ग्रीन जोन, मतलब जहां पे सबसे ज्यादा इंफेक्शन है वो है रेड जोन, उससे कम ऑरेंज जोन, और जहां पे इंफेक्शन नहीं है वो है ग्रीन जोन, ठीक है। अभी हम containment जोन की भी बात करेंगे जो सबसे खतरनाक है। तो 170 डिस्ट्रिक्ट जो थे वो रेड जोन में थे, लेकिन कल इसको घटा के 130 डिस्ट्रिक्ट्स कर दिया है, यानी कि अब 130 डिस्ट्रिक्ट्स रेड जोन में है। बहुत अच्छी बात है, खुशखबरी है हमारे लिए, ठीक है। साथ ही साथ दो सौ चौरासी ऑरेंज जोन में, 319 ग्रीन जोन में, ठीक है। तो अब हम देखते हैं दोस्तों रेड जोन में इंपॉर्टेंट सिटीज कौन-कौन से हैं। सारे बड़े शहर रेड जोन में आते हैं। इसमें आपका दिल्ली आ गया, देश की राजधानी दिल्ली, मुंबई, पुणे, सूरत, श्रीनगर, रायपुर, भोपाल, ग्वालियर, चेन्नई।
जयपुर, लखनऊ, आगरा, कानपुर, नोएडा, ये सब आते हैं रेड जोन में, ठीक है। ये सारे बड़े शहर हैं, बड़े शहर हैं, आबादी ज्यादा है तो आएंगे ही रेड जोन में। अब नई guidelines क्या कहती है? देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि जो चलता आ रहा था वही आएगा। जो 25 मार्च से रूल, 25 मार्च से 25 मार्च को जो रूल फ्रेम किए थे वही है, उसमें थोड़ा बहुत बदलाव किया गया है। अब वो बदलाव क्या क्या है, देखिए, railway, airlines, inter state movement को ऑलरेडी प्रोहिबिट किया था, वो जारी रहेगा। जहां पे भीड़ लग सकती है, malls, hospital, hospitality services, hotels, restaurant, उसको बंद किया गया है, पहले भी बंद था वो, ठीक है। हां, एक चीज याद रखिएगा, एसेंशियल सर्विस के लिए ही बाहर निकले, एसेंशियल सर्विसेज कंटिन्यू रहेंगी, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बिना बात के बाहर मत निकले। सुबह सात बजे से शाम सात बजे तक अगर आप नॉन एसेंशियल एक्टिविटीज के लिए बाहर निकलते हैं तो आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। रेड जोन में अगर आप टू व्हीलर पे जा रहे हैं तो एक ही इंसान जाए, दो इंसान की अनुमति नहीं है, समझ रहे हैं। ऐसे ही अगर आप कार से जा रहे हैं तो उसमें भी खाली ड्राइवर, रेड जोन, ठीक है, वो भी परमिशन से ही, परमिशन लेके ही जाए, ठीक है। तो यहां पे रेड जोन्स में guidelines को थोड़ा चेंज किया गया है। उसके बाद जो पैंसठ साल या उससे ऊपर के लोग हैं और जो दस साल या उससे नीचे के लोग हैं वो घर पे ही रहेंगे, ठीक है। अब हम जोन वाइज देख लेते हैं दोस्तों। देखिए, रेड जोन्स की बात करें तो जैसा पहले था, rickshaw, auto rickshaw, taxi, cab, ये सब बंद है, बस, बार्बर शॉप्स, सलून्स, ये सब बंद है, ठीक है। उसके बाद अगर आप गाड़ी पे जा रहे हैं तो एक इंसान जाएगा, जैसा कि मैंने आपको बताया, दो इंसान नहीं जाएंगे, ठीक है। फोर व्हीलर्स की बात करें दोस्तों, फोर व्हीलर्स तो उसमें भी यही है, ठीक है, उसमें भी दो पर्सन याद रखिएगा, ठीक है। अगर फोर व्हीलर की बात करें तो आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, परमिटेड एक्टिविटीज अगर आप कर रहे हैं तो ड्राइवर और दो पर्सन यानी कि टोटल तीन लोग अलाउड है, लेकिन विथ परमिशन। और अगर आप टू व्हीलर पे हैं तो एक ही इंसान जाएगा, दो लोग नहीं जाएंगे, ये ध्यान रखिएगा, वरना पुलिस ने देख लिया तो आपके ऊपर कार्रवाई करेगी। Manufacturing units of essential goods, non essential नहीं, एसेंशियल गुड्स, ठीक है, जैसे drugs, pharmaceuticals, medical devices, raw materials, ये सब, ये सब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये जारी रहेंगे, इन पे रुकावट नहीं है। खेती भी जारी रहेगी, फार्मिंग भी आप कर सकते हैं, लेकिन उसकी guidelines है, भीड़ नहीं लगा सकते, ठीक है। जो स्टैंड अलोन सिंगल शॉप्स हैं, ठीक है, एसेंशियल सर्विसेज की, जैसे आपकी किराने की, परचून की दुकान, ठीक है, सब्जी वाले की दुकान, वो खुली रहेगी, है ना, वरना तो फिर सब लोग भूखे मरने लगेंगे। तो एसेंशियल सर्विसेज जारी रहेंगी, इसमें आप परेशान मत होइएगा, समझ रहे हैं, रेड जोन में। हाँ, आरोग्य सेतु ऐप जरूर डाउनलोड करिए, आरोग्य सेतु ऐप आपको बताता रहेगा, उसमें ब्लूटूथ ऑन रखिए आप, आप अब आरोग्य सेतु ऐप का वीडियो है, आप देखिएगा उसके फीचर्स क्या हैं, तो वो आपको बताता रहेगा कि कौन सा एरिया किस जोन में आता है और अगल बगल कौन सा जोन है, ठीक है। इसके बाद ऑरेंज जोन की बात करते हैं। ऑरेंज जोन में दोस्तों यहां पे कैब्स को थोड़ी रियायत दी गई है, मतलब यहाँ पे ओला उबर चल सकती है, ठीक है, one driver and one passenger, तो ये थोड़ी Orange जोन में रियायत दी गई है, ठीक है। उसके बाद Green जोन, Green जोन में बसेस भी चल सकती है, बसेस ऑपरेट कर सकती है। Green जोन सबसे सेफ है, लेकिन Green जोन को Orange जोन बनने में देर थोड़ी ना लगेगी, अगर सख्ती नहीं बरती गई तो प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होगी। अब हम देखते हैं containment जोन क्या है। देखिए दोस्तों, अथॉरिटीज जो है वो इन जोन से containment जोन देखेगी, मतलब वो एरिया जो हाईली इंफेक्टेड है, जो हॉट स्पॉट है, ठीक है, हॉट स्पॉट के अंदर हॉट स्पॉट, ठीक है, वो होगा आपका containment जोन। इसमें कुछ भी नहीं अलाउ होगा, nothing will be allowed containment zone के अंदर, ठीक है ना। तो ये नौबत ही ना है, ठीक है। हालाँकि अभी Red जोन्स में containment जोन कौन कौन से हैं जहाँ पे बहुत ज्यादा इंफेक्शन है वो देखा जाएगा। ऐसे ही तो कोरोना कंट्रोल होगा ना, ऐसे ही कोरोना कंट्रोल होगा, और कोई चारा ही नहीं। और एक चीज और दोस्तों, देखिए एक चीज आप समझिए, लॉकडाउन थ्री जो है ना वो बहुत ही हल्का है, ठीक है। लॉकडाउन वन और लॉकडाउन टू में बहुत स्ट्रिक्ट रूल्स थे, लॉकडाउन थ्री में तो कुछ रूल्स ही नहीं है, मतलब ज्यादातर चीजों को तो अलाउ ही कर दिया है। तो आप परेशान मत होइए, ये मत समझिएगा कि Red जोन और Orange जोन और Green जोन, बिल्कुल भी नहीं। लॉकडाउन थ्री बहुत ज्यादा हल्का है लॉकडाउन वन और लॉकडाउन टू से, ठीक है ना, बहुत सारी चीजें अलाउ कर दिया। हाँ, जो containment जोन है दोस्तों, ठीक है, इसमें प्रॉब्लम है। देखिए Orange जोन और Red जोन से जैसा कि अभी मैंने बताया, इसमें कौन सा containment जोन होगा वो तो अथॉरिटी तय करेगी, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन तय करेगी, और उसके बाद ये देखना पड़ेगा कि इसमें containment जोन कौन है, कौन सा है, उसमें घर घर जाके स्क्रूटनी होगी, घर घर जाके मेडिकल स्टाफ चेक करेगा। आरोग्य सेतु ऐप जो है वो हर मोबाइल फोन पे containment जोन में नेसेसरी है, ठीक है। तो वो देखेगी अथॉरिटीज कि इन जोन्स में containment जोन यानी कि सबसे ज्यादा इंफेक्शन वाले एरिया कौन से हैं। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ये मत समझिए कि लॉकडाउन थ्री और खतरनाक या red zone orange zone zone में डिवाइड कर दी तो प्रॉब्लम, बिल्कुल भी नहीं है ना। तो ये चीज है। फिलहाल आप ये देख लीजिएगा दोस्तों, ये है एक्टिविटी, ठीक है, कौन कौन सी एक्टिविटीज अलाउड है ये इस पूरे चार्ट में दी गई है, है ना। ये मैंने स्क्रीनशॉट लगाया है, ये प्रेस रिलीज है, ये चार मई से कौन कौन सी एक्टिविटीज अलाउड होंगी, कौन कौन से जोन में ये दिया गया है, ठीक है। और इन जोन्स में containment जोन को निकाला जाएगा, ठीक है, और containment जोन में कुछ भी नहीं। अब अगेन मैं बोलूँगा फिर से, आरोग्य सेतु ऐप जरूर आप डाउनलोड कर लें, आरोग्य सेतु ऐप आप डाउनलोड करिए, वो आपको बहुत ज्यादा मदद मिलेगी, उससे उससे आपको बहुत ज्यादा मदद मिलेगी। फिर दोस्तों एक और चीज है कि जो containment जोन होगा, ठीक है, या Red जोन में भी अभी यहां पे सरकार जो है वो जो हाईली इंफेक्टेड एरिया है वहाँ पे घर घर स्क्रूटनी भी करेगी, घर घर जाके चेक करेगी, मेडिकल ऑफिसर्स जाएँगे वहाँ पे, मेडिकल स्टाफ जाएगा और देखेगी कि आप लोग हेल्दी हैं कि नहीं है, ठीक है। तो ये करना जरूरी है। फिलहाल डरने की कोई जरूरत नहीं है, जैसा चलता आ रहा है वैसा ही चलेगा, कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। सत्रह मई तक लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है, अब तो आपकी आदत भी पड़ गई होगी, एंजॉय करिए बिल्कुल। तो खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.